इस वीडियो को देखने वाले सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर इस चैनल पर स्वागत है। इस वीडियो में हम आर्टिकल से संबंधित practice set 3 लेकर आए हैं और इससे पहले भी articles के हम वीडियोस डाल चुके हैं, विद्यार्थियों ने भी देख लें और यदि वे अन्य वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के अपने मनपसंद वीडियोस वहां देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आर्टिकल से संबंधित practice set 3 question number 1। I did not have dash lunch today. आज मैंने लंच नहीं किया। देखिए, भोजन के नाम जो विशेष ना हो, यानी सामान्य तौर पर अगर हम बात कर रहे हैं लंच की, डिनर की, ब्रेकफास्ट की, तो आर्टिकल नहीं लगता। हाँ, यदि ये विशेष हो तो द लगता है। यहाँ सामान्य तौर पर बात की गई है लंच की। I did not have lunch today, तो यहाँ आर्टिकल नहीं लगेगा। क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर है A, no article required. Question number 1 का आंसर है A, no article required. Question number 2, copper is dash useful metal. Copper एक उपयोगी धातु है, यूजफुल मेटल। ये नाउन फ्रेज में हम यूजफुल को जब बोल रहे हैं तो आरंभ में य की आवाज आ रही है जो कि एक कॉन्सोनेंट साउंड है और हमें यहाँ ए लगाना है, ब्लैंक में ए भरेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर जो होगा बी ऑप्शन होगा और ब्लैंक में ए लगेगा। क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर है ऑप्शन बी और ब्लैंक में ए लगेगा। Question number 3, he used to play dash football. वह फुटबॉल खेला करता था। देखिए, खेल, धातु और पदार्थ, गेम, स्पोर्ट्स, मेटल, मटेरियल, इनके नाम से पहले आमतौर से आर्टिकल नहीं लगता। फुटबॉल खेल का नाम है, इससे पहले आर्टिकल नहीं आएगा। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर है A, no article required. Question number 3 का आंसर है option A, no article required. Question number 4, Mount Everest is the highest peak in dash Himalayas. Mount Everest Himalayas में सबसे ऊंची चोटी है। हिमालयाज पर्वत श्रृंखला का नाम है, माउंटेन रेंजेस, और माउंटेन रेंजेस के नाम से पहले द लगता है। माउंटेन रेंजेस के नाम से पहले द लगता है। देखिए, पर्वत या पर्वत की चोटी से पहले हम आर्टिकल नहीं लगाते। जैसे माउंट एवरेस्ट दिया हुआ है, वहां हमने आर्टिकल नहीं लगाया माउंट से पहले, लेकिन हिमालय पर्वत श्रृंखला है, माउंटेन रेंजेस है, तो माउंटेन रेंजेस से पहले द लगता है। तो क्वेश्चन नंबर 4 का जो आंसर हमने चुना है वो ऑप्शन चुना है बी, जहां द दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर है ऑप्शन बी और ब्लैंक में द भरेंगे। Question number 5, they will return after dash hour. वे एक घंटे बाद लौटेंगे। आवर को बोलने में शुरू में हम वॉवल साउंड देख रहे हैं, इसलिए यहाँ एन लगेगा। ए और एन का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन से पहले होता है और एन तब लगता है जब उस नाउन को बोलने में आरंभ में स्वर की अगर आवाज़ है तो एन लगेगा, यानी वॉवल साउंड है तो एन लगता है और कॉन्सोनेंट साउंड है तो ए लगता है। यहाँ आवर इससे पहले एन लगेगा। क्वेश्चन नंबर 5 का जो आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी हमें ब्लैंक में एन भरना है। क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर है ऑप्शन ए, हमें ब्लैंक में एन भरना है। Question number 6, Sarita is dash wiser of the two.
इस सेंटेंस के स्ट्रक्चर पर ध्यान दीजिए। दो व्यक्तियों और वस्तुओं में तुलना के संदर्भ में एक को बताया जा रहा है और वाक्य का स्ट्रक्चर देखिए, पीछे ऑफ the two और ऑफ the two से पहले कंपेरेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव दी गई है। तो इस प्रकार के स्ट्रक्चर में जहां कंपेरेटिव डिग्री ऑफ एडजेक्टिव दी गई है उसके बाद ऑफ the two आया हो तो हमें उस कंपेरेटिव डिग्री से पहले द लगाना पड़ता है। तो Sarita is the wiser of the two, यहां द लगेगा ब्लैंक में। क्वेश्चन नंबर 6 का जो ऑप्शन हमें चुनना है वो है डी। ऑप्शन डी चुना हमने, जहां द लगा हुआ है, ऑप्शन डी, और ब्लैंक में हम द भरेंगे। Question number 7, Agra is dash historical town. Agra एक ऐतिहासिक नगर है। हिस्टोरिकल टाउन, हिस्टोरिकल को बोलने में कॉन्सोनेंट साउंड हम देख रहे हैं शुरू में, तो यहां ए लगेगा। Agra is a historical town. Question number 7 का जो ऑप्शन हमने चुनना है वो चुनना है सी और ब्लैंक में लगेगा ए। क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर है option C. Question number 8, what dash awful sight it is. कितनी भयानक ये साइट है, दृश्य है। इस प्रकार के स्ट्रक्चर के वाक्यों में शुरू में व्हाट नजर आता है और सेंटेंस के अंत में साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन होता है। तो यहां जो नाउन फ्रेज है उससे पहले हमें ए या एन लगाना पड़ता है। आवाज को देखते हुए ऑफुल साइट में हम ऑफुल को जब बोल रहे हैं तो शुरू में स्वर की यानी वावल साउंड हम देख रहे हैं तो एन लगेगा। What an awful sight it is, यहां आएगा एन ब्लैंक में। क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्लैंक में लगेगा एन। क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर है ऑप्शन ए और ब्लैंक में हम लगाएंगे N. Question number 9, Robert is dash European. European को बोलने में आरंभ में य की आवाज आ रही है जो कि वॉवल साउंड है, तो ए लगे, सॉरी जो कि कॉन्सोनेंट साउंड है तो ये ए लगेगा। Robert is a European. European को बोलने में जो हम आरंभ में य की साउंड देख रहे हैं वह एक कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए ए आएगा। Robert is a European. तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो आंसर है वो है ऑप्शन ए और हमें ब्लैंक में ए लगाना है, a European, a European. Question number 10, dash flat in which I live is new. वो फ्लैट जिसमें मैं रहता हूं नया है। यहां फ्लैट विशेष है जिसमें मैं रहता हूं, तो ये विशेष फ्लैट है इसलिए यहां पे द लगेगा। क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर है ऑप्शन बी यानी द लगेगा। क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर है ऑप्शन बी यानी ब्लैंक में द लगेगा। क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे। Dash water of the Ganga is being polluted. Ganga के पानी को प्रदूषित किया जा रहा है। देखिए यहां वाटर विशेष हो गया है। पानी कौन सा? गंगा का पानी।
तो यहां हमें विशेष अवस्था जो है वो देखते हुए वाटर की यहां द लगाना है। क्वेश्चन नंबर 11 का जो आंसर आएगा वो सी ऑप्शन है जहां द दिया गया है, तो ब्लैंक में द भरेंगे और क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर है option C, the water of the Ganga is being polluted. Question number 12, she is an MA but his brother is dash BA। वह MA है लेकिन उसका भाई BA। BA abbreviation बोलने में हम ब वो कॉन्सोनेंट साउंड देख रहे हैं शुरू में, तो यहां ए लगेगा। क्वेश्चन नंबर 12 का जो ब्लैंक है उसमें हम ए भरेंगे और क्वेश्चन नंबर 12 का जो आंसर है वो हमें ऑप्शन चुनना है बी, जहां ए दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर है ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर है ऑप्शन बी और ब्लैंक में हमने ए भरना है। Question number 13, he has lodged dash FIR। FIR abbreviation, इसमें एफ को बोलते समय हम आरंभ में वावल साउंड देख रहे हैं, इसलिए यहां एन लगेगा ब्लैंक में। He has lodged an FIR। और क्वेश्चन नंबर 13 का जो आंसर वो होगा ऑप्शन ए, जहां एन दिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर है ऑप्शन ए और ब्लैंक में हमने एन भरना है। क्वेश्चन नंबर 14 देखेंगे, both dash brothers have joined the air force. दोनों भाइयों ने air force ज्वाइन कर ली है। देखिए बोथ के बाद कॉमन नाउन प्लूरल नंबर में जब आता है तो उससे पहले हम द लगाते हैं। Both the brothers have joined the air force. ये बोथ है, ब्रदर्स है, कॉमन नाउन प्लूरल नंबर है, हमें उससे पहले द लगाना है। बोथ के बाद आमतौर से द लगता है। Both the brothers have joined the air force. तो क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर क्या हुआ? ऑप्शन ए, जहां द दिखाई दे रहा है हमें। क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर है ऑप्शन ए और ब्लैंक में द लगेगा। Question number 15, what dash pretty doll. कितनी खूबसूरत डॉल या गुड़िया है। देखिए इस प्रकार के स्ट्रक्चर के वाक्यों में शुरू में व्हाट मिलता है, पीछे साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, और जो नाउन फ्रेज है प्रिटी डॉल, उससे पहले हमें ए या एन आवाज को देखते हुए लगाना पड़ता है। तो यहां प्रिटी डॉल प की आवाज आ रही है, कॉन्सोनेंट साउंड है, तो ए लगेगा, what a pretty doll. तो क्वेश्चन नंबर 15 का जो आंसर है वो है ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर है ऑप्शन ए, ब्लैंक में ए भरना है, what a pretty doll. Question number 16, it was dash one sided game. यह एक एक तरफा खेल था, वन साइडेड गेम। ये जो हम देख रहे हैं फ्रेज, इसमें वन साइडेड में हम कॉन्सोनेंट साउंड देख रहे हैं, one side game, one consonant sound, तो यहां ए लगेगा, it was a one sided game. तो हमें साउंड देखनी होती है सिंगुलर काउंटेबल नाउन को या नाउन फ्रेज बोलते समय आरंभ में जो आवाज़ आ रही है वो देखनी पड़ती है। अगर कॉन्सोनेंट की साउंड हो तो ए लगता है, वावल की साउंड हो तो एन लगता है। तो यहाँ it was a one sided game, यहाँ ब्लैंक में ए भरेंगे। क्वेश्चन नंबर 16 का जो आंसर है वो है डी, जहां ए दिखाई दे रहा है, तो क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर है ऑप्शन डी और ब्लैंक में हमने भरना है ए। तो ये 16 क्वेश्चंस आपके सामने हमने रखे और आशा है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, हमारे वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए and thank you for watching this video.